नमस्कार, Digiana News के खास कार्यक्रम महारण 2024 में आपका एक बार फिर से स्वागत। मैं हूं डॉक्टर Prateek Shrivastava और मेरे साथ मौजूद हैं डिजियाना की news head Arvind Tiwari, press club के अध्यक्ष हैं। आइए हम उनसे बात करते हैं कि आज पूरा Madhya Pradesh में मतदान का क्या सिनेरियो है। लगातार हम आपको बताते रहे, सुबह से 6 बजे से Digiana News अपनी टीम के साथ आपको अपडेट करती रही, पल पल की खबरें देती रही। हमने हर बूथ की एक्टिविटीज़ आपको Madhya Pradesh की आठों सीटों की बताई और लगातार जितने भी महत्व महत्वपूर्ण घटनाक्रम हुए सबसे पहले सबसे तेज हमने आप तक पहुंचाए। और आज फिर अब जब मतदान समाप्त हो चुका है, मोटा मोटा आंकड़ा Indore का आ चुका है, लगभग साठ परसेंट के करीब Indore में मतदान हुआ है। अरविंद जी, अगर बात करें कि Indore में जब Congress का उम्मीदवार नहीं था, एक तरह से वॉक ओवर की स्थिति थी, Congress नोटा की बात कर रही थी, तब शुरुआती दौर में ऐसा लग नहीं रहा था कि Indore में साठ प्रतिशत मतदान होगा, लेकिन साठ प्रतिशत भी एक अच्छा आंकड़ा है, सम्मानजनक आंकड़ा है। तो ये साठ प्रतिशत का जो मतदान हुआ है, क्या ये माना जाए कि Indore का मतदाता तमाम परिस्थितियों के बावजूद अपने कर्तव्य के प्रति जागरूक है, अपने अधिकार के प्रति जागरूक है? और ये माना जाए कि क्या भारतीय जनता पार्टी ने आला कमान की नाराज़गी के बाद इस बात की पूरी कोशिश की कि कम से कम उसके फेवर का वोटर्स तो निकल कर बाहर आए?
प्रतीक जी, आपने बिल्कुल सही कहा कि जो परिस्थितियां Indore में प्रारंभिक दौर में निर्मित हुई, खासकर Congress के उम्मीदवार के मैदान से हटने के बाद, उसके बाद ऐसा लग रहा था कि भारतीय मतलब Indore में मतदान का प्रतिशत कम रहेगा, 50% के अंदर ही मतदान सिमट जाएगा। और आज सुबह के पहले चार घंटों में जो मतदान की स्थिति थी उसको देखकर ऐसा लग भी रहा था, लेकिन उसके बाद ऐसा लगता है, जो जानकारी मिल रही है कि बीजेपी की सेंट्रल लीडरशिप ने और स्टेट की लीडरशिप ने Indore के नेताओं से कहा कि तो मतदान का परसेंट बहुत कम है, इस मतदान के प्रतिशत को बढ़ाने के लिए आप लोग सक्रिय होइए। तो उसके बाद पार्टी के जो Indore में बड़े नेता हैं, चाहे वो मंत्री कैलाश विजयवर्गीय हों, तुलसी सिलावट हो या सभी विधायक हैं, ये सक्रिय हुए, पार्टी के प्रमुख पदाधिकारी सक्रिय हुए और इन्हीं के माध्यम से उस जो पार्टी के कार्यकर्ता थे, देखिए पार्टी लोकसभा चुनाव में पार्टी का जो ग्राउंड लेवल का वर्कर रहता है उसकी सबसे अहम भूमिका हो जाती है, क्योंकि मतदाता को पोलिंग बूथ तक लाने में वही सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और न जाने क्यों Indore में पिछले सात आठ दिन से ऐसा लग रहा था कि जो पार्टी का ग्राउंड लेवल का वर्कर है वो कहीं ना कहीं नाराज है, जो भी परिस्थितियां बनी। लेकिन आज जब उसे लगा कि पहले चार घंटों में मतदान का प्रतिशत कम है, तो उसके बाद पार्टी का ग्राउंड लेवल का वर्कर भी पूरी तन्मयता से लगा। और शाम होते होते अभी कुछ ही देर पहले Madhya Pradesh के मुख्य निर्वाचन अधिकारी अनुपम राजन से जो जानकारी मिली है उसके मुताबिक Indore में 60.53 मतलब साठ
ये थोड़ा और बढ़ जाएगा।
बड़े, और उन्होंने स्पष्ट कहा कि ये प्रारंभिक आंकड़ा है, अभी रात को 10 बजे तक स्थिति स्पष्ट हो पाएगी। तो मुझे मुझे, मुझे लगता है कि Indore में इकसठ बासठ प्रतिशत मतदान हो, होने की मतलब पूरी संभावना है कि इतना आंकड़ा जाएगा।
इकसठ बासठ हो सकता है।
हालांकि पिछले लोकसभा चुनाव की तुलना में ये कम है, पाँच से सात परसेंट कम रहेगा। यदि इकसठ बासठ पिछले नहीं, पिछली बार का जो आंकड़ा आया है वो अधिकृत आंकड़ा जो हमारे पास मौजूद है, जो इलेक्शन कमीशन की साइट पे, वो 69.31 है, 69.31 है।
नहीं, सिक्स था पिछली बार।
तो Indore में पिछले चुनाव की तुलना में मतदान कम हुआ, लेकिन Indore में चूंकि Congress का कैंडिडेट मैदान में नहीं था, इसलिए ये बिल्कुल माना जा रहा था कि मतदान का प्रतिशत तो प्रभावित होगा, क्योंकि Congress का जो कमिटेड वोटर है वो भी Congress के उम्मीदवार के।
क्या अल्पसंख्यक वोटों ने, खासकर आज़ाद नगर है, खजाना है, जहाँ मुस्लिम बहुल इलाके, वहाँ के वोटरों ने मतदान के प्रति कोई रुचि नहीं दिखाई?
देखिए, Indore के दो विधानसभा क्षेत्र ऐसे हैं जहां पर अल्पसंख्यक मतदाताओं का बाहुल्य है। Indore तीन में हालांकि बहुत छोटी कॉन्स्टिट्यूंसी, एक लाख अट्ठासी हज़ार मतदाता, लेकिन यहाँ पर पैंतालीस हज़ार अल्पसंख्यक मतदाता है। और Indore पाँच जो Madhya Pradesh के सबसे बड़े विधानसभा क्षेत्रों में है, चार लाख बीस हज़ार मतदाता है, यहाँ करीब एक लाख पंद्रह हज़ार अल्पसंख्यक मतदाता है और दस हज़ार जो है वो क्रिश्चियन वोट है। इसके अलावा एक लाख के आसपास एस सी एस टी के वोटर है। तो जो ऐसा जो मैं आज जिन क्षेत्रों में गया, अल्पसंख्यक बहुल जिन क्षेत्रों में गया, और कुछ बड़ी संख्या में मतदाता Indore एक में भी हैं अल्पसंख्यक, तो मैं आज जिन अल्पसंख्यक बहुल क्षेत्रों में गया, मुझे वहाँ पर मतदान को लेकर कोई खास उत्साह नहीं दिखा। विधानसभा चुनाव में हम गए थे तो लंबी लंबी लाइनें लगी हुई थी वोटर्स की, लेकिन इस बार उत्साह देखा नहीं गया। ऐसा लगता है कि जो अल्पसंख्यक मतदाता हैं वे भी Congress के उम्मीदवार के मैदान में न होने के कारण या तो मतदान से दूर रहे, उन्होंने मतदान में कोई बहुत रुचि नहीं दिखाई। जो रहता ना, तो Congress को लगता है कि यदि अल्पसंख्यक क्षेत्रों में लंबी लंबी लाइनें लग रही तो हमको उसका फायदा मिलेगा। Congress के नेता जरूर नोटा को लेकर आग्रह कर रहे थे, लेकिन वो कितना उसको वोटर को कितना टर्न करवा पाए अपना जो कमिटेड वोटर है Congress का। Indore में हमने देखा कि किसी भी लोकसभा चुनाव में तीन चार लाख वोट तो Congress के उम्मीदवार को मिल ही जाते, कोई भी चुनाव लड़ा 89 से लेकर अभी तक हम देखें तो इतने वोट तो मिल ही जाते हैं। तो ये जो Congress का कमिटेड वोटर है, इसमें से कितना नोटा में टर्न हुआ है, यह देखने वाली बात रहेगी। हालांकि ये तो चार जून को ही मालूम पड़ पाएगा जब मतगणना होगी, लेकिन अल्पसंख्यक बहुल क्षेत्रों में जो उत्साह विधानसभा चुनाव के दौरान देखा गया था, वैसा उत्साह प्रतीक जी आज देखने में नजर नहीं आया।
मैं चूंकि आपने पूरे Madhya Pradesh के दौरे किए हैं और खासकर Indore संभाग में आप लगभग सभी सीटों पर गए, इसलिए मैं आपसे फौरी तौर पर बहुत संक्षेप में हर सीट का एक विश्लेषण चाहूँगा। धार से हम इसकी शुरुआत करें।
देखिए, धार का जो आंकड़ा अभी आ रहा है वो 68.71, 68.71, मतलब लगभग 69% के आसपास वोटिंग धार में हुआ। एक दो परसेंट बढ़ सकता है। पिछले चुनाव में वहाँ पे 75.25, पिचहत्तर दशमलव पच्चीस प्रतिशत मतदान हुआ था। तो मतदान धार में जरूर चार पाँच परसेंट कम हुआ है, लेकिन आ, मतलब आ, जो अपे जो कहा जा रहा था, देखिए पहले दो चरण में देश भर में और Madhya Pradesh की सीटों पर भी जो मतदान का प्रतिशत रहा उसने बीजेपी की लीडरशिप को चिंतित कर रखा था और पार्टी ने उसी के बाद से दो पहले दो चरण के मतदान से लगातार इस बात के लिए प्रयास किए कि ज़्यादा से ज़्यादा मतदान हो। शिव प्रकाश जी, मतलब अंदाज लगाइए पार्टी कितनी गंभीरता से ले रही थी कि Indore में मतदान का प्रतिशत कम नहीं रहना चाहिए। जैसे Indore को लेकर चर्चा आ रही थी कि अब यहाँ Congress का उम्मीदवार नहीं है तो यहाँ पे वोटिंग परसेंटेज कम रहेगा, तो शिव प्रकाश जी जो राष्ट्रीय सह संगठन महामंत्री है वो खुद Indore के नेताओं से लगातार बात कर रहे थे कि वोटिंग का परसेंटेज बढ़े। तो धार में जो है वो लगभग उनसत्तर परसेंट मतदान हुआ है, तो अच्छा प्रतिशत है। जो दूसरे मतलब पहले और दूसरे चरण के Madhya Pradesh के लोकसभा क्षेत्रों में जो मतदान हुआ है उसकी तुलना में इसे बहुत अच्छा प्रतिशत मतदान का माना जा सकता है।
धार के बाद हम चलते हैं झाबुआ की तरफ, जहां से कई बार के केंद्रीय मंत्री कांतिलाल जी भूरिया चुनाव लड़ रहे हैं। पिछला चुनाव वो आ, हार गए थे और गुमान सिंह जी से, लेकिन इस बार नागर सिंह चौहान की पत्नी जो वन मंत्री हैं उनकी पत्नी को टिकट दिया है, तो वहाँ भी एक कड़ा मुकाबला हो रहा है और Congress जिन सीटों पर उम्मीद कर रही है उस सीट में झाबुआ भी शामिल है।
उम्मीद से है। हाँ बिल्कुल आपने सही कहा कि मध्य, मध्य, मालवा निमाड़ में जहां पर Congress को अपने लिए थोड़ी संभावना दिख रही है वो रतलाम झाबुआ संसदीय क्षेत्र ही है। वहाँ का जो मतदान का प्रतिशत अभी तक हमें प्राप्त हुआ है राज्य निर्वाचन कार्यालय के माध्यम से 72.86 मतलब, और ये मुझे लगता है कि कुछ बढ़ेगा, 2-3 परसेंट का इसमें इजाफा होगा, तो ये 75 के आसपास जा सकता है। और पिछले चुनाव में भी वहाँ पर झाबुआ में जो है लगभग पिचहत्तर मतलब छिहत्तर प्रतिशत मतदान हुआ था। तो मतदान के हिसाब से देखा जाए तो मतदान जो पिछला परसेंटेज था वो बरकरार रहा है। और इसका मुझे कारण ये लगता है कि दोनों ही उम्मीदवारों ने अपने पक्ष में जनता को करने में कोई कसर बाकी नहीं रखी। कांतिलाल भूरिया आपने जैसा बताया Congress के बहुत सीनियर लीडर हैं, केंद्र में मंत्री रहे, प्रदेश Congress के अध्यक्ष, और 1980 से लगातार चुनाव जीत रहे। दो चुनाव वो हारे भी, लेकिन भाग्यशाली इस मामले में रहे कि 14 का चुनाव दिलीप सिंह भूरिया से हारे तो दिलीप सिंह भूरिया का निधन हो गया और 15 में उपचुनाव में जीत गए। उन्नीस का चुनाव गुमान सिंह डामोर से हारे और जब गुमान सिंह डामोर ने विधानसभा की सदस्यता से इस्तीफा दिया वो दोनों चुनाव जीते थे, तो कांतिलाल भूरिया झाबुआ से विधायक बन गए। तो मतलब दो चुनाव हारे लेकिन उस जो दोनों उपचुनाव हुए उसमें वो जीत गए, तो वहाँ उनके लिए भी प्रतिष्ठा का प्रश्न था। इधर नागर सिंह चौहान जो वन, वन मंत्री हैं और बड़े कद्दावर लीडर माने जाते हैं और बड़े दबंग नेता माने जाते हैं, उनकी पत्नी अनीता चौहान चुनाव लड़ रही थी, तो उनके लिए भी प्रतिष्ठा का प्रश्न था। तो दोनों उम्मीदवारों ने खूब प्रयास किया, दोनों राजनीतिक दलों ने, मतलब Congress संगठन के बारे में कहा जाता है कि वो यूं कमजोर है, लेकिन मुझे लगता है कि झाबुआ कॉन्स्टिट् रतलाम झाबुआ कॉन्स्टिट्यूंसी तीन जिलों में बटी हुई है, अलीराजपुर, झाबुआ, रतलाम। तो वहाँ पर तीन दोनों दलों के जो संगठन हैं तीनों जिलों में, उन्होंने भी बहुत ईमानदारी से अपने उम्मीदवारों के लिए मेहनत की, इसीलिए वोटिंग का जो ये परसेंटेज है ये लगभग पिछले परसेंटेज से के आसपास ही नज़र आ रहा है।
एक और आदिवासी बहुल सीट खरगोन, जिसको हम बड़वानी लोकसभा क्षेत्र के नाम से, खरगोन बड़वानी लोकसभा क्षेत्र के नाम से जानते हैं, ये भी खरगोन और बड़वानी में फैला हुआ क्षेत्र है और यहाँ भी भारतीय जनता पार्टी को अच्छी चुनौती मिल रही है।
नहीं देखिए, बिल्कुल सही जो मतदान का प्रतिशत आ रहा है खरगोन का, वो शाम छः बजे का जो अप्रॉक्सीमेट परसेंटेज आ रहा है वो 75.79 मतलब लगभग 76 परसेंट है। और पिछले चुनाव में खरगोन में 77.82 सतहत्तर दशमलव आठ दो तो मुझे लग रहा है कि तो पिछले कोई ऐसा प्रतीक जी कोई बड़ी बात नहीं कि ये पिछले परसेंटेज को क्रॉस कर जाए, क्योंकि ये खुद निर्वाचन अधिकारी कह रहे हैं राज्य के कि दो से तीन परसेंट का इजाफा हो सकता है रात दस बजे तक, क्योंकि अभी भी कई सेंटर्स पे जहां मतदाता छः बजे तक पहुंच चुके थे वो अभी मतदान कर रहे हैं।
कोई उतना ही पहुंच जाएगा।
तो वो परसेंटेज तो मतलब वहाँ बिल्कुल नेक टू नेक ऐसा लग रहा है। वहाँ पर सरकारी नौकरी छोड़कर आए पोरलाल खरते का मुकाबला वर्तमान सांसद गजेंद्र पटेल से चल रहा था और ऐसा लग रहा है मतलब जो वोटिंग का परसेंटेज आ रहा है और जो दिन भर हमारे पास खबरें आती रही कि वहाँ पर भी जो है बड़ा मतलब तीनों ट्राइबल सीट्स को हम देखें कि रतलाम, झाबुआ, धार और खरगोन, यहाँ तीनों पर Congress एक सम्मानजनक लड़ाई लड़ रही है। ये जो वोटिंग परसेंटेज आया है इससे भी ये लग रहा है कि कहीं ना कहीं कहीं कैंडिडेट का प्रभाव दिख रहा है, कहीं राजनीतिक दलों का प्रभाव दिख रहा है। तो खरगोन कॉन्स्टिट्यूंसी में भी मुझे लग रहा है कि Congress के कैंडिडेट का कहीं ना कहीं प्रभाव देखने को मिल रहा है। उसी मतलब वोटिंग परसेंटेज जो हाई गया, दोनों दलों ने वहाँ भी पूरी कोशिश की थी कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग मतदान के बाहर निकले और यहाँ पर जो मतदान का प्रतिशत आ रहा है वो मतलब एक अच्छा परसेंटेज आया है, अच्छा टर्नआउट हुआ है।
बात करें खंडवा की, जहां से अरुण यादव की प्रतिष्ठा दांव पर लगी हुई है। अरुण यादव वहां से सांसद भी रहे हैं, प्रदेश के अध्यक्ष रहे हैं, केंद्रीय मंत्री रहे हैं। इस बार अरुण यादव उम्मीदवार नहीं है, लेकिन उनकी प्रतिष्ठा तो दांव पर है ही। खंडवा अगर हम बात करें तो
निश्चित तौर पर अरुण यादव की प्रतिष्ठा दाव पे है। अरुण यादव खंडवा से पार्टी उन्हें टिकट देना चाहती थी, लेकिन उन्होंने खंडवा की बजाय कहा कि मुझे गुना से चुनाव लड़ाया जाए। देखिए प्रतीक जी, अरुण यादव को खंडवा के राजनीतिक परिदृश्य की पूरी जानकारी थी, खंडवा के संभावित नतीजे की भी उनको जानकारी थी और अरुण यादव अपने पे लगातार हार का ठप्पा नहीं लगवाना चाहते। भाई 2009 में लोकसभा चुनाव जीते, उसके बाद दो लोकसभा चुनाव हार गए, एक विधानसभा चुनाव हार गए, तो आखिर आदमी कब तक अपने पे हार का ठप्पा लगाएगा। लेकिन वो इस क्षेत्र में अपना होल्ड भी नहीं छोड़ना चाहते थे, इसीलिए उन्होंने वहाँ से अपने कट्टर समर्थक नरेंद्र पटेल को टिकट दिलवाया। और अभी जो परसेंटेज आ रहा है खंडवा का 70.72, सत्तर दशमलव सात दो, वो पिछले चुनाव की तुलना में मुझे लगता है कि पाँच एक प्रतिशत कम जाएगा। पिछले चुनाव में वहाँ 76.9 मतलब 76% के आसपास था। अभी अगर इसमें अब हाँ 77, हाँ अभी यहाँ जो पॉइंट अभी जो आ रहा है 77 था, अभी जो आ रहा है अगर उसमें हम माने कि डेढ़ दो परसेंट का इजाफा भी हो जाएगा तो पाँच एक परसेंट का अंतर रहना है।
सेवेंटी सेवन था पिछली बार,
इसलिए लेकिन वहाँ खंडवा के परिदृश्य को ऐसा लेकर देख कर ऐसा लग रहा है कि वहाँ जो वर्तमान स्थिति है वही बरकरार रह, रह सकती है, भाजपा के पक्ष में जाता दिख रहा है वहाँ का।
भाजपा जीत जाएगी वहाँ। अब इधर हम बात करें Indore की, हम बात कर चुके हैं, खंडवा की बात हमसे हो गई है। मैं उज्जैन जो बड़ा महत्वपूर्ण हो गया, मुख्यमंत्री का गृह जिला है, मुख्यमंत्री ने वहाँ रोड शो भी किया, मुख्यमंत्री लगातार प्रयास भी करते रहे। मुख्यमंत्री की बहन कलावती यादव और मुख्यमंत्री के कट्टर समर्थक रवि सोलंकी पूरी चुनाव की कमान संभाल रहे थे, तो वहाँ क्या स्थिति बन रही है?
देखिए लगभग मुझे लग रहा है कि उज्जैन में भी मतदान का प्रतिशत पिछले चुनाव में जो था seventy point seventy five point four उसके आसपास ही रहेगा, क्योंकि अभी जो प्रारंभिक आंकड़ा आया है seventy three point zero three, तिहत्तर दशमलव जीरो तीन, मुझे लगता है इसमें एक दो परसेंट का इजाफा होगा और पिछले चुनाव की तुलना में एक दो परसेंट का ही अंतर कुछ रहना। वहाँ पर अनिल फिरोजिया से ज़्यादा मुख्यमंत्री मोहन यादव की प्रतिष्ठा दांव पे लगी हुई थी और क्योंकि मुख्यमंत्री की प्रतिष्ठा दाव पे लगी हुई थी तो पूरी पार्टी वहाँ पर लगी हुई थी,
हालांकि अनिल फिरोजिया मुख्यमंत्री की पसंद नहीं थे।
पसंद नहीं थे, लेकिन उसके बावजूद भी देखिए उम्मीदवार तो पार्टी सेंट्रल लीडरशिप ने जो है वो मैंडेट अनिल फिरोजिया के पक्ष में दिया, तो मुख्यमंत्री पूरी ताकत से लगे उन्हें जिताने के लिए। और मुख्यमंत्री की कोशिश रहेगी कि पिछले चुनाव में जिस अंतर से अनिल फिरोजिया जीते थे उससे ज़्यादा अंतर से वो चुनाव जीते थे। मैं तो पूरे प्रदेश में कहा जा सके कि भाई मोहन यादव के गृह जिले में, मुख्यमंत्री मोहन यादव के गृह जिले में भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार ने एक बड़ी जीत हासिल की, इसलिए मुख्यमंत्री पूरी ताकत से लगे रहे। और चूंकि मुख्यमंत्री लगे थे इसलिए जिले के जो जितने भी भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं, प्रमुख नेता हैं, वो सब लगे रहे उम्मीदवार के लिए।
उज्जैन से लगा हुआ जिला अगर हम बात करें तो देवास शाजापुर सुरक्षित सीट है अनुसूचित जाति के लिए, और वहाँ से एक रिटायर्ड जज या जिन्होंने वीआरएस लिया वो चुनाव लड़ रहे हैं। और सामने Congress ने राधाकिशन मालवीय बड़े कद्दावर नेता थे, केंद्रीय मंत्री रहे, प्रदेश अध्यक्ष रहे, उनके बेटे को टिकट दिया है। तो खरगोन देवास शाजापुर इस सीट की आप आकलन कैसे करेंगे?
देखिए, देवास शाजापुर में भी प्रतीक जी मुझे लगता है कि पिछले चुनाव जैसा ही परिदृश्य सामने आ सकता है। अभी जो आंकड़ा आया है उसके मुताबिक वहाँ लगभग पिचहत्तर प्रतिशत मतदान हुआ है और पिछले लोकसभा चुनाव में वहाँ पर लगभग 80 परसेंट मतदान हुआ था। इस पिचहत्तर प्रतिशत में अगर 2-3 परसेंट का भी इजाफा होता तो पिछले चुनाव की तुलना में मात्र 1-2 परसेंट का ही अंतर आना है। लेकिन मतलब ये आप देखिए, चाहे वो खरगोन हो, खंडवा हो, रतलाम झाबुआ हो, जो पहले दो चरण के देवास हो, पहले दो चरण के मतदान में देश भर के और मध्य प्रदेश के संसदीय क्षेत्रों में जो स्थिति रही उसके बाद ये परसेंटेज मतलब 15 से 20 परसेंट पोलिंग बढ़ रहा है। मतलब तो इसके लिए ये तो स्पष्ट है कि जब ये दो चरण में भारतीय जनता पार्टी को लगा कि मतदान का प्रतिशत मध्य प्रदेश में कम जा रहा है, देश के अन्य प्रदेशों में कम जा रहा, तो उन्होंने अपने कार्यकर्ताओं के माध्यम से इस बात की खूब मेहनत की कि जो अगले दो चरण बचे हैं उसमें ज़्यादा से ज़्यादा मतदान हुआ। तीसरे चरण में भी कुछ सुधार हुआ था मतदान के प्रतिशत में, लेकिन चौथे चरण में जो है वो चौंकाने वाला स्थिति देखने को मिल रही है कि 15 परसेंट बीस परसेंट वोटों का वोटिंग का इजाफा हुआ, तो बड़ी बात है। तो देवास में मुझे लगता है कि लगभग 2019 जैसी स्थिति फिर बनने वाली है, क्योंकि देखिए राजेंद्र मालवीय दोनों ही उम्मीदवार बाहर के हैं, लेकिन महेंद्र सिंह सोलंकी के साथ एक अच्छी बात यह रही कि वो पाँच साल वहाँ उनको काम करने का मौका मिला। राजेंद्र मालवीय दो विधानसभा चुनाव हारे और इस बार देवास संसदीय क्षेत्र में एंट्री हुई उनकी। मुझे जहाँ तक ध्यान है जब मध्य प्रदेश में Congress की सरकार थी, राधा किशन मालवीय प्रदेश Congress के अध्यक्ष थे, तब Congress की सेंट्रल लीडरशिप ने उनको उम्मीदवार बनाया था देवास शाजापुर से, और वो चुनाव हार गए थे। तो Congress की सरकार, पिता प्रदेश Congress अध्यक्ष थे, तब वो वहाँ से चुनाव नहीं जीत पाए। तो अब तो दौर ही अलग है राजनीति का। और फिर राजेंद्र मालवीय कोई बहुत परिचित चेहरा उस क्षेत्र के लिए नहीं था, जातिगत समीकरण के चलते Congress ने उनको वहाँ से टिकट दिया था। लेकिन मुझे लग रहा है कि यहाँ का परिदृश्य भी लगभग 2019 जैसा ही परिदृश्य रहना है और भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में मैंडेट जा सकता है।
एक आखिरी सीट बची है अगर हम बात करें तो मंदसौर नीमच की, और वहाँ से उम्मीदवार जो Congress ने दिया है दिलीप सिंह गुर्जर, वो उज्जैन ज़िले से वहाँ भेजा है, नागदा से, नागदा खाचरोद से।
मंदसौर जी,
सुधीर गुप्ता अपना तीसरा चुनाव लड़ रहे हैं, बड़े लोकप्रिय नेता हैं वहाँ के। मीना मीनाक्षी नटराजन को राय सबसे ज़्यादा सवाल पूछने वाले सांसदों में उनकी गिनती होती है।
मुखर सांसद रहे
तो और मंदसौर नीमच जो है वो भाजपा का जनसंघ के ज़माने से गढ़ है, तो वहाँ के प्रदेश में भी मुझे नहीं लगता कि कोई परिवर्तन आने वाला है।
नहीं, बिल्कुल आपने सही कहा, और ये तो परंपरागत गढ़ रहा है। मतलब आप देखिए ना कि अभी तक के 16 चुनाव में केवल चार या पांच चुनाव Congress वहाँ से जीती है, बाकी हमेशा वहाँ पर जो है डॉक्टर लक्ष्मीनारायण पांडे तो छः चुनाव लगातार जीते, उन्होंने कुल आठ चुनाव जीते, लेकिन छः चुनाव तो उन्होंने लगातार जीते। और
और वो आखिरी चुनाव जो हारे थे वो इसलिए हार गए थे कि चलते चुनाव में तीन बार बेहोश हो गए थे, तो लोगों को लगा कहीं उपचुनाव ना हो जाए।
बिल्कुल, तब उनके साथ तब उनके साथ एज फैक्टर भी था, एक एंटी इनकम्बेंसी भी थी और स्वास्थ्यगत कारण भी थे उनके साथ, इसलिए उनको वो हुआ। मीनाक्षी नटराजन नया चेहरा था, लोगों को लगा कि जो है हमें वो देना चाहिए, क्योंकि उस तो उनको लोगों ने मौका दिया, युवा बड़ी संख्या में उनके साथ हो गए थे। लेकिन अब देखिए ना आपकी मतलब मंदसौर जिले में मंदसौर नीमच क्षेत्र के किसी कोई नेता चुनाव लड़ने को तैयार नहीं हुआ, तो पार्टी को दिलीप गुर्जर को जो जो लोग टिकट मांग रहे थे वो इतने कमज़ोर माने जा रहे थे कि यदि वो लड़ेंगे तो सुधीर गुप्ता के लिए बिल्कुल क्लीन स्वीप जैसा इलेक्शन रहेगा। हालांकि स्थिति दिलीप गुर्जर के मैदान में आने के बाद भी वही रहना है, क्योंकि दिलीप गुर्जर जब तक मंदसौर नीमच जावरा, मतलब ये भी एक बड़ा संसदीय क्षेत्र है, तीन जिलों में बटा हुआ, मंदसौर नीमच जावरा को समझते तब तक तो मतदान की तारीख नज़दीक आ गई थी। और देखिए ना आप टर्नआउट seventy five point seventy four point five zero, मतलब लगभग साढ़े चौहत्तर प्रतिशत मतदान हुआ है, ये ये छिहत्तर तक हो जाएगा।
तो अभी हुआ है छिहत्तर तक हो जाएगा।
और पिछले चुनाव में लगभग अठहत्तर परसेंट मतदान था, तो उसी के आसपास जा रहा। तो यहाँ भी मतलब देखिए ये तीन जो संसदीय क्षेत्र हैं उज्जैन संभाग के, यहाँ लगभग स्थिति स्पष्ट है। और यहाँ मुझे लगता है कि जो 2019 का नतीजा था वही लगभग मंदसौर में, देवास में और रतलाम अपने उज्जैन में लगभग वही स्थिति रहने वाले।
हालांकि एक बड़ा ये काल्पनिक प्रश्न हो सकता है क्योंकि अभी तो सरकार बनना बाकी है, लेकिन अगर हम मान लें कि मोदी जी तीसरी बार आएंगे और हम मान लें कि Madhya Pradesh में भारतीय जनता पार्टी 25, 26, 27 सीटें जीत जाएगी, तो मंत्री, स्वाभाविक मंत्री कौन-कौन Madhya Pradesh से होंगे? चार या पांच मंत्री Madhya Pradesh से लिए जाएंगे, तो इनमें किन लोगों को आप दावेदार मानते हैं?
देखिए देखिए यदि जो वोटिंग का परसेंटेज आ रहा है और जिस तरीके से आखिरी दो दौर में सुधार किया है वोटिंग परसेंटेज को लेकर सत्तारूढ़ दल ने जो बहुत मेहनत की है, तो Madhya Pradesh से यदि भारतीय जनता पार्टी को अच्छी सीट मिलती है, छब्बीस सत्ताईस सीट मिलती है, हम ये माने, तो Madhya Pradesh का दावा भी बहुत मजबूत रहेगा। Madhya Pradesh से पूर्व मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan स्वाभाविक दावेदार रहेंगे केंद्रीय मंत्रिमंडल के लिए। ज्योतिरादित्य सिंधिया अभी मंत्री हैं और उन्हें मंत्रिमंडल में फिर मौका आ, मिल सकता मिलेगा। उसके बाद भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष वी डी शर्मा भी, भी एक बड़ी जीत की ओर हैं, क्योंकि वहाँ पर भी Congress का उम्मीदवार नहीं था, समाजवादी पार्टी का उम्मीदवार का पर्चा खारिज हो गया था।
वीरेंद्र कुमार ऑलरेडी मंत्री हैं, फग्गन सिंह ऑलरेडी मंत्री हैं,
हाँ, वीरेंद्र कुमार ऑलरेडी मंत्री हैं, तो वो ये वी डी शर्मा की भी एक दावेदारी रहेगी, क्योंकि लंबा समय उन्हें संगठन में भी हो गया। वीरेंद्र कुमार जो है वो भी इतने वरिष्ठ सांसद हैं कि, और फिर अनुसूचित जाति से हैं, तो एक, एक कास्ट फैक्टर भी उनके साथ। फग्गन सिंह कुलस्ते देश के बड़े ट्राइबल लीडर हैं और अगर जीतते हैं तो उनकी भी ये पांचवी छठी जीत होगी पार्लियामेंट के लिए। और इसके अलावा मेरे को लगता है कि बीजेपी में जो जनरेशन चेंज आ रहा है, जिस तरीके से चौंकाने वाले निर्णय बीजेपी की सेंट्रल लीडरशिप ले सकती है, ऐसी स्थिति में Madhya Pradesh से किसी एक महिला को मौका दे सकती है। महेंद्र सिंह सोलंकी जैसा कोई ऐसा चेहरा जो पहले न्यायिक सेवा में रहा, वकील, फिर न्यायिक सेवा में, उसके बाद जो है दूसरी बार सांसद बनने की ओर, मतलब बीजेपी, सुधीर गुप्ता तीसरी बार स्वाभाविक दावेदार रहेंगे।
सुधीर गुप्ता भी स्वाभाविक दावेदार हैं।
भाई अच्छे पार्लियामेंटेरियन हैं, पार्टी के राष्ट्रीय सह कोषाध्यक्ष रहे, गुजरात के सह प्रभारी हैं, तो इसलिए बहुत सारे समीकरण आपको Madhya Pradesh मंत्रिमंडल जिस तरह से बीजेपी की सेंट्रल लीडरशिप चौंकाने वाले निर्णय लेने के लिए ख्यात है, Madhya Pradesh से मंत्रिमंडल को लेकर भी मेरा ऐसा मानना है कि इस बार आपको बहुत ही चौंकाने वाले नाम मंत्रिमंडल में मिलेंगे। हो सकता है कुछ वरिष्ठ मंत्री मंत्रिमंडल से ड्रॉप हो जाए, पार्टी उन्हें कहे कि भाई ठीक है आप जो है अब सांसद के रूप में अपनी सेवाएं दीजिए और नए चेहरों को, क्योंकि बीजेपी इस मामले में Congress से बहुत आगे है, वो हमेशा नए चेहरों को मौका देती है। टिकट के मामले में भी उन्होंने ऐसा किया, तो हो सकता है कि मंत्रिमंडल को लेकर भी इसी तरह की कोई पहल भारतीय जनता पार्टी की सेंट्रल लीडरशिप की ओर से हो। तो Madhya Pradesh से इस समय प्रतीक जी जो हमारे पास खबर है कि Madhya Pradesh में इस समय आठ संसदीय क्षेत्रों में इकहत्तर पॉइंट सेवेंटी टू, इकहत्तर पॉइंट
बहुत सात दो सात इकहत्तर पॉइंट सात दो।
बहत्तर, इकहत्तर पॉइंट बहत्तर सात दो का वोटिंग परसेंटेज सामने आ रहा है। पिछले चुनाव में पिचहत्तर पॉइंट छः पाँच, पिचहत्तर पॉइंट पैंसठ का मतदान प्रतिशत था, लेकिन इस जो अभी वर्तमान प्रतिशत है, राज्य के मुख्य निर्वाचन अधिकारी अनुपम राजन ने कहा कि इसमें कुछ इजाफा हो सकता है। फाइनल आंकड़ा जो है वो रात को 10 बजे के आसपास ही प्राप्त होगा। लेकिन Madhya Pradesh में जो पहले दो चरण के मतदान हुए थे उसकी तुलना में तीसरे और चौथे चरण में जो है पोलिंग परसेंटेज बहुत बड़ा है।
बहुत धन्यवाद Arvind Tiwari जी तमाम जानकारी के लिए। पूरी आठों विधानसभा क्षेत्रों का सिलसिलेवार वर्णन वर्णन हमारे न्यूज़ हेड Arvind Tiwari जी ने किया है। इस हिसाब से लगता है कि धार, झाबुआ और खरगोन में एक फाइट दिखाई दे रही है। बाकी पांच सीटें भारतीय जनता पार्टी जीतती हुई दिखाई दे रही है इन आठ सीटों में से, लेकिन खरगोन, धार और झाबुआ में एक कड़ा मुकाबला फंसा हुआ है।
और प्रतीक जी एक चीज़ और है कि Indore से, Indore में भारतीय जनता पार्टी की जीत भी तय है, लेकिन इन तीन, हाँ बिल्कुल, Indore में तीन रिकॉर्ड बनने वाले हैं।
Indore में तीन रिकॉर्ड बनने जा रहे हैं,
मतलब Indore से नोटा का भी जो है एक रिकॉर्ड, सबसे ज़्यादा वोट का रिकॉर्ड बनने वाला है।
पूरे भारत में सबसे ज़्यादा वोट आ सकते हैं।
मुझे लगता है कि Madhya Pradesh में सबसे बड़ी जीत का रिकॉर्ड तो Indore से बनना तय है।
भारत में बन सकता है।
कोई बड़ी बात नहीं कि भारत में भी सबसे बड़ी जीत का रिकॉर्ड जो है वो वो Indore Indore से ही बने।
ग्यारह बारह लाख वोट से अगर ग्यारह बारह लाख वोट से जीत सकते हैं,
जो जो स्थिति हमको दिख रही है, जो वोटिंग का परसेंटेज आ रहा है और जिस तरीके से लग रहा है, तो उसमें लग रहा है कि Indore से ये दो रिकॉर्ड बनना तो बिल्कुल तय से है।
बारह लाख ग्यारह लाख इस वोट से शंकर लालवानी चुनाव जीत सकते हैं, क्योंकि नोटा का वोट हटाने के बाद जो सबसे उनका निकटतम उम्मीदवार होगा कोई निर्दलीय होगा, हज़ार दो हज़ार तीन हज़ार वाला, उसकी तुलना में शंकर लालवानी का वोट परसेंटेज आएगा तो एक बड़ा आंकड़ा जो है वो एक रिकॉर्ड बना सकता है।
जी।
और Indore जो स्वच्छता में नंबर वन है और बहुत सारे मामलों में Indore जो नंबर वन है वो अब जो है नोटा के मामले में भी नंबर वन हो जाएगा और शायद बड़ी जीत के मामले में भी नंबर वन हो जाए। देखते रहिए Digiana News, खबरों का सिलसिला जारी है, जारी रहेगा। नमस्कार।